हेलो फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज हम एक Cutlet की recipe बनाएंगे। ये पूरी तरह से वेज है, इसमें नॉन वेज कुछ नहीं है, लेकिन जो vegetarian है और जो non vegetarian है दोनों को ये बहुत पसंद आएंगे। इसे घर पर ज़रूर ट्राई करके देखें और फिर मुझे बताइए कि ये कैसी बनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और ये रेसिपी आपको पसंद आते हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं और अपने दोस्तों के साथ ये रेसिपी शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए Arbi यानी कि घुइया। तो इसको मैंने साफ़ करके उबाल लिया है और ये आधा सॉफ्ट हो चुके हैं, मतलब से एकदम गला गला नहीं है। तो इसका मैंने छिलका निकाल लिया है और निकालने के बाद इसे इस तरह से लंबाई में काट लिया है। तो इसे अभी साइड में रख देंगे। और मसाला तैयार करने के लिए हमें चाहिए स्वाद अनुसार नमक, फिर उसमें डाल देंगे धनिए का पाउडर। ये सब मैंने आधा टीस्पून करके लिया है। जीरा पाउडर, साथ में हमें चाहिए लाल मिर्च का पाउडर, ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। और चुटकी भर हमें चाहिए हल्दी पाउडर और बहुत ही थोड़ी सी हमें चाहिए गरम मसाला पाउडर। अब इन सारे मसालों को आपस में मिक्स कर देंगे और फिर इसके बाद हमें इसमें डालना है लहसुन का कीमा और साथ में हमें चाहिए अदरक का कीमा। आप चाहे तो इसका पेस्ट भी इसमें डाल सकते हो। अब इनको मिक्स कर देंगे। मसालों को पहले ही मिक्स कर लेना आसान होते हैं बाद में यूज़ करने के लिए। और फिर इसमें आधा चम्मच तेल ऐड कर देंगे। आप चाहे तो कोई भी तेल डाल सकते हो, मैंने यहाँ पर रिफाइंड वेजिटेबल ऑयल डाला है। तो इसे मिक्स कर देंगे ताकि ये थोड़ी सी लिक्विड ही हो जाए। अब यहाँ पर एक प्लास्टिक का पैकेट लिया है मैंने, आप कोई भी प्लास्टिक का पैकेट इस्तेमाल कर सकते हो। और इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी तेल से ग्रीस कर लिया है। फिर आधा पोर्शन लेंगे हर एक Arbi का और ऊपर से इस तरह से रैप कर देंगे, क्योंकि इसे हमें अभी फ्लैट करना है, लेकिन एकदम पेपर की तरह फ्लैट नहीं करें। और फिर एक प्लेट या फिर कटोरी की मदद से इस तरह से दबाते हुए इसका फ्लैट कर ले। पर ध्यान रखें ये बहुत डेलिकेट होते हैं, बहुत ही आसानी से ये टूट भी जाते हैं। तो इस बात का ध्यान रखते हुए इसे इस तरह से फ्लैट कर ले ताकि ये थोड़ी सी मोटा भी रहे और टूटे भी ना। तो ये देखिए ये तैयार हो गए हैं। इस तरह से बाकी सब तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको फ्लैट कर लिया है। अब ऊपर से डाल देंगे मसाला जो हमने तैयार कर लिया है। तो ये इसका मैरिनेशन है। तो दोनों साइड से हमें मसाला को लगाना है और हाथ की मदद से इसको फैलाते जाना है।
तो ये देखिए एक साइड को मैंने तैयार कर लिया है। अब इसको धीरे से पलटिए और दूसरी साइड भी इस तरह से मैरिनेट करके तैयार कर लेंगे और दस मिनट साइड में रखेंगे। और फिर उसके बाद इसमें थोड़ी सी मैदा डस्ट कर देंगे। मैदा मैंने इसलिए डस्ट कर दिया है ताकि जब हम इसको फ्राई कर रहे हो तब ये जो मसाला हमने डाले हैं मैरिनेशन के लिए वो छूटे ना, यानी कि वो निकलना नहीं चाहिए। तो इसके लिए दोनों साइड पे मैदा डस्ट कर देंगे। अब एक प्लेट पे मैंने थोड़ी सी मैदा और पानी का घोल बना लिया है। ये बहुत ही पतला सा घोल है, ये डालना भी ज़रूरी है। तो हर एक पीस लेंगे Arbi का और इसमें इस तरह से डीप कर देंगे। मैं फिर बोल रही हूँ कि Arbi जब बॉयल हो जाते हैं तो वो बहुत डेलिकेट हो जाते हैं, बहुत आसानी से टूट सकते हैं, तो बहुत संभाल के आपको ये काम करना है। और फिर इसको इस तरह से उठाकर ब्रेड क्रम्ब पर डाल देंगे और ब्रेड क्रम्ब से इसको कोट कर लेंगे। बहुत ही हल्के हाथों से इसे करना है और धीरे धीरे करना है, जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। तो ब्रेड क्रम्ब से इस तरह से कोट कर लेंगे और एक्सेस जो ब्रेड क्रम्ब है उसे भी निकाल देंगे। तो ये देखिए ये एक तैयार हो गए हैं और सभी को मैंने इस तरह से तैयार कर लिया है। अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर मैंने तेल गरम कर लिया है, बहुत ज़्यादा तेल ना डालें और फिर इसको इस तरह से शैलो फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर इसे हमें डीप फ्राई नहीं करना है क्योंकि वही प्रॉब्लम, ये टूट सकते हैं, तो इसे शैलो फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए ये फ्राई हो चुके हैं, दोनों साइड से इस तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो इसे इस तरह से किनारे पे लगाते हुए एक्सेस ऑयल निकाल लेंगे और बाकी बचे उसे भी इस तरह से फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, ये Arbi की Cutlet एकदम से तैयार हो गए हैं। इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे बताइए कि ये कैसे बनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video.